नमस्कार students, good morning. Right, yesterday मैंने आपको chapter number one A Wonderful Machine is a Computer, right, उसके बारे में मैंने कल आपको बताया था, लेकिन आज मैं फिर से एक बार आपको बता रही हूँ, राइट। सो कंप्यूटर क्या है, right? A computer is an electronic machine and second thing, it is a wonderful machine, right? Now how many parts of a computer, right? तो ये है कंप्यूटर के main four parts, right? First one is monitor, CPU, keyboard and mouse, right? Then after हम कंप्यूटर में क्या कर सकते हैं, राइट? तो हम कंप्यूटर में कर सकते हैं type letters and numbers, solve your sums, watch movies and listen songs, play games, draw and colour picture, right? ये बहुत ही कम समय में हम ये सारा काम कंप्यूटर में कर सकते हैं। साथ में मैंने दूसरा भी बताया था कि ह्यूमन बीइंग एंड कंप्यूटर में क्या डिफरेंस है, राइट? तो ह्यूमन बीइंग स्लो स्पीड से काम करता है, बल्कि कंप्यूटर फास्ट काम करता है। ह्यूमन कंटिन्यूअसली वर्क नहीं कर सकता, बट कंप्यूटर वर्क मैनी घंटे तक करता है, राइट? बहुत सारे घंटे तक काम कर सकता है और वो बोर्ड और टायर्ड नहीं होता, राइट? हम जब काम करते हैं तो उसमें वर्किंग के टाइम, मतलब कि हम जब काम करते हैं तब मिस्टेक्स होती है हमारे से, बट कंप्यूटर कभी मिस्टेक नहीं करता है। वो कब करता है कि जब हम उसे गलत इंस्ट्रक्शन दे, राइट? अब हमने जो करेक्ट इंस्ट्रक्शन दी है तो वैसे कंप्यूटर हमारा काम करेगा। A human has a limited memory, right? तो हमारे पास थोड़ा थोड़ी ही याद शक्ति है, बट कंप्यूटर के पास बहुत ज़्यादा मेमोरी है। हम उसमें बहुत सारा डेटा और इंफॉर्मेशन स्टोर कर सकते हैं। A human can do few task, right? हम एक ही टाइम पर दो या तीन टास्क कर सकते हैं, बट कंप्यूटर एक ही टाइम पर बहुत सारे काम कर सकते हैं, जैसे कि प्ले गेम्स कर सकते हैं, सॉल्व सम्स कर सकते हैं, साथ में हम म्यूज़िक भी सुन सकते हैं, राइट? उसके बाद में ये तो हो गया कि कंप्यूटर ह्यूमन के से ज़्यादा वो सुपीरियर है, बट कभी-कभी ह्यूमन भी कंप्यूटर से सुपीरियर है। क्यों? क्योंकि human can take his own decision, तो ह्यूमन भी अपना डिसीजन ले सकते हैं, बट कंप्यूटर अपना डिसीजन ले सकता है? No. A human can work on his own, means कि ह्यूमन जो है वो अपना काम खुद करते हैं, बट कंप्यूटर जो है उसे किसी की इंस्ट्रक्शन चाहिए। Without instruction from a human, right? अगर हम इंस्ट्रक्शन नहीं देंगे तो कंप्यूटर काम नहीं करेगा। जैसे कि हम कंप्यूटर स्टार्ट करेंगे तभी तो कंप्यूटर स्टार्ट होगा, उसके बिना वो ऐसे स्टार्ट हो जाएगा? No. A human does not need electricity to work.
ह्यूमन बीइंग को इलेक्ट्रिसिटी नहीं चाहिए कोई काम करने के लिए, but computer needs electricity. Computer start करने के लिए हमें क्या ज़रूरत होती है? इलेक्ट्रिसिटी की। A human has a natural brain. हमारे पास जो दिया हुआ है गॉड गिफ्टेड नेचुरल ब्रेन है, बट कंप्यूटर के पास आर्टिफिशियल है। क्यों आर्टिफिशियल है? क्योंकि ये किसने बनाया है? ह्यूमन ने। So that's why we are calling artificial brain. Then after मैंने बताया था कि टाइप्स ऑफ कंप्यूटर, राइट, कि कौन से टाइप्स ऑफ कंप्यूटर है। तो there are desktop computer, laptop computer, palm top computer and tablet computer. ये जो चार है, right, four main types of the computer. उसके बाद में डेस्कटॉप कंप्यूटर क्या है? तो जो कंप्यूटर डेस्क और टेबल पर रहता है उसे डेस्कटॉप कंप्यूटर कहते हैं। उसकी साइज बिग होती है और वो एक प्लेस से दूसरी प्लेस पर इजीली मूव नहीं हो सकते, right. Then after next thing is laptop computer क्या है कि वो हम हमारे लैप में भी आ जा सकता है, राइट, उसे लैपटॉप कंप्यूटर कहते हैं। वो है portable computer. And laptop computer को हम कहीं भी लेके जा सकते हैं, right. It is also called a notebook computer. क्यों? क्योंकि ये नोटबुक की तरह क्लोज हो जाता है। Then after a computer which can be, sorry, palm top computer, a computer which can be easily fitted in your palm, means कि हाँ वो हमारे पाम में भी रह सकता है, उसे पाम टॉप कंप्यूटर कहते हैं। उसकी साइज क्या है? Small. A computer with then after tablet computer, right. Tablet computer कैसा दिखता है? मोबाइल फ़ोन की जैसा। उसके पास क्या है? टच स्क्रीन, राइट, लेकिन वो मोबाइल से थोड़ा बड़ा है, ओके। और मोबाइल के फ़ोन, मोबाइल फ़ोन के जैसे उसके फीचर्स होते हैं, राइट। उसमें हम गेम खेल सकते हैं, इंटरनेट स्टार्ट कर सकते हैं, दूसरा भी कुछ काम कर सकते हैं, right. So students, today we are going to start our exercise, right, in textbooks exercise, textbooks page number 9, right. Write down today's date, right. So today's date is 20 July 2020, right. Now exercise, we are going to start the exercise. Now first exercise is A. Tick the correct option, right. So first one is on a computer you can, right. Computer में हम क्या कर सकते हैं? तो कुक फूड, कुक फूड कर सकते हैं हम? No. Watch, wash clothes, right, तो हम कपड़े धो सकते हैं? No. And then after C, play games, तो हम कंप्यूटर में क्या कर सकते हैं? तो प्ले गेम्स। तो आप यहाँ पे थर्ड ऑप्शन पर टिक कीजिए जैसे मैंने किया है उसमें। Then after second one is a desktop computer is, right. तो डेस्कटॉप कंप्यूटर कैसा है? तो desktop computer small in size, desktop computer छोटा होता है।
Right? होता है छोटा? नहीं, right? Heavy in size, right? And then after third one is can easily be moved, right? Desktop computer कैसा होता है साइज में? हैवी होता है, right? Big and heavy and can easily be moved. हम उसे एक प्लेस पर दूसरे प्लेस पर ले के जा सकते हैं? No. So this is heavy in size. तो we can option write the option B. So मैंने यहाँ पे टिक किया है तो आप भी कर दीजिए। Then after third one is a computer is an dash. Computer क्या है? तो first one is a electric machine. Computer electric machine है? No. Then after electronic machine, computer electronic machine है। Then after welding machine. तो ये इसमें से computer is an electronic machine. So our option is, answer is B. So tick here. Okay. Now next exercise is exercise B. Answer the following questions, right? इसमें क्वेश्चन आंसर दिए हुए हैं। So first one is a what is a computer, means computer क्या है, राइट? मैंने यहाँ पे आंसर लिखा है कि computer is an electronic and a wonderful machine. Computer क्या है? Electronic and a wonderful machine. Then after second question is write any two things which you can do on a computer. Means हम कंप्यूटर में क्या कर सकते हैं वो उसके बारे में आप में लिखना है। इसमें से आप कोई भी लिख सकते हैं, जैसे कि solve your sums, play music, play games and watch cartoon films, right? ये सब हम कर सकते हैं। Now turn the page, page number 10, right? Now third question is write any three differences between a computer and a human being, right? Three differences लिखने हैं, but this is a no place here. So also you write two differences between human and computer. Okay, now first one is a human. So a human has a limited memory. Human के पास कैसी मेमोरी है? लिमिटेड, कम मेमोरी, थोड़ी ही मेमोरी होती है। Then after a computer has a huge memory. Computer के पास कितनी मेमोरी होती है? बहुत ज़्यादा, right? Then after a human has a natural brain. Human के पास कैसा ब्रेन है? Natural brain. लेकिन computer has an artificial brain. Computer के पास कौन सा ब्रेन होता है? Artificial. It has an artificial brain. Now next question is What is a laptop computer? Now laptop computer क्या है? So answer is a laptop computer is a portable computer and also called a notebook computer, right? Laptop computer क्या है? तो लैपटॉप कंप्यूटर को हम पोर्टेबल कंप्यूटर भी कह सकते हैं and also called a notebook computer. Then after option C, match the words with the correct pictures, right? इसमें मैचिंग करना है, but don't like matching like this, okay, but you can do like this, okay. यहाँ पे मैंने ऑलरेडी आंसर लिखा हुआ है जो आपको लिखना है, राइट? लैपटॉप कंप्यूटर, अभी ये पिक्चर में आपको लैपटॉप कंप्यूटर कौन सा है वो आइडेंटिफाई करना है, राइट? मैचिंग करना है। So laptop computer is here, right? This is a laptop computer. Second one is a palm top computer, right? तो पाम टॉप कंप्यूटर कौन सा है? ये रहा, this is palm top computer. Then after desktop computer, तो डेस्कटॉप कंप्यूटर क्या है? ये वाला जो मैंने सबसे पहले आपको बताया था, right? This is a desktop computer, right? And then after keyboard, right? This is a keyboard, this is option is B. ये क्या है? कीबोर्ड। तो लैपटॉप कंप्यूटर का आंसर क्या है? Option is, answer is C, this is laptop computer, right? ये नोटबुक की तरह दिखता है, ओके, ये this is C. Palm top computer का आंसर है A, this is palm top computer. Desktop computer answer is D, this is desktop computer. And keyboard is answer B, this is keyboard. Now next exercise is exercise D. This is exercise D. Write true or false for following statements, right? जो नीचे क्वेश्चन सेंटेंस दिए हैं उसके बारे में हमें लिखना है कि कौन सा सही है और कौन सा गलत है, right? So first one is a computer works very slow. Computer slow काम करता है, सो आंसर क्या आएगा? क्या आएगा बच्चों? Answer is false, right? Answer क्या आएगा? फॉल्स आएगा। क्यों? क्योंकि कंप्यूटर वर्क कैसा करता है? फास्ट करता है। A human being can not work continuously for many hours, right? इसमें क्या बोला गया है कि ह्यूमन बीइंग कंटिन्यूअसली वर्क नहीं कर सकता। This is true और फॉल्स? ट्रू, क्योंकि ह्यूमन बीइंग है वो कंटिन्यूसली वर्क नहीं कर सकता। Then after a computer can work on its own. Computer अभी अपने आप काम करता है? करता है students? No. So answer is false. Then after fourth one, a computer runs on a petrol. Computer के लिए पेट्रोल चाहिए? नो। तो क्या चाहिए? इलेक्ट्रिसिटी। तो answer is false. Then after a computer does not get tired और बोर्ड, राइट? कंप्यूटर कभी थकता नहीं है और वो कभी बोर नहीं होता। So answer is true. So students, our exercise is finish. Now we can do the activities, right? Activities में क्या करना है आपको? तो सबसे पहले है one number, join the dots to complete the picture and colour it also. Okay, ये जो यहाँ पे पिक्चर दिया गया है उसको ऐसे जॉइंट करना है, जैसे मैं अभी कर रही हूँ, राइट? ऐसे जॉइंट करके पूरा उसके बाद में आपको इसमें कलर फिल करना है जो कि आपका फेवरेट कलर है, राइट? तो join the dots and complete the picture, ये पिक्चर को कंप्लीट करके उसमें कलर करना है, राइट? ये हो गई page number eleven finish. Now turn the page, page number twelve, right? Then after second one is find out and write the names of any two companies that make tablet computers. कि टैबलेट कंप्यूटर्स कौन सी कंपनीज बनाती है, तो इसके बारे में आप अपने मम्मी पेरेंट्स से पूछिए कि कौन सी कंपनीज है जो टैबलेट बनाती है, उसके नाम यहाँ पे लिखने हैं, right? Then after cut and paste the picture, but देखो इसमें इंस्ट्रक्शन दी है, cut and paste the picture of a laptop and a desktop computer in the box given below, right? इसमें लैपटॉप का पिक्चर लगाना है और इसमें डेस्कटॉप का, बट स्टूडेंट हमें ये पिक्चर नहीं लगाना है। उसके बारे में, उसके बदले में आपको क्या करना है, यहाँ पे लैपटॉप का पिक्चर ड्रॉ करना है और यहाँ पे डेस्कटॉप का पिक्चर ड्रॉ करना है, राइट? यहाँ पे हमें पिक्चर नहीं लगाना है, राइट? पिक्चर क्योंकि हम पिक्चर को हम मार्केट से ख़रीदना पड़ता है, राइट? इसीलिए ये हमें हम खुद ही ड्रॉ करेंगे, राइट? और यहाँ पे डेस्कटॉप का डेस्कटॉप कंप्यूटर ड्रॉ करेंगे। Then after brain teaser, right? This is a game like. Now find the things that can be done on a computer, right? कि कंप्यूटर में हम क्या कर सकते हैं। In the grid given below encircle with the sketch pen, right? ये हम पेंसिल से भी कर सकते हैं, राइट? तो हमें क्या करना है, तो इसमें सबसे पहले है कि मैं अभी यहाँ पे आपको लिख देती हूँ, वो आपको इसमें पजल में ढूंढना है कि हम कंप्यूटर में क्या कर सकते हैं, राइट?
So students, ये जो चार वर्ड्स मैंने लिखे हैं वन टू थ्री फोर, ये आपको यहाँ पर ये पजल में ढूंढना है। Okay, now exercise is done. Now your homework is write text book, write the exercise in text books. Thank you.